A very good noon to each and every one of you. I am Richa Sharma. You are watching Parcham. दिन के बज चुके हैं बारह and it is time for our daily CA session. आज हमें सिक्स्थ ऑफ फरवरी के current affairs को डिस्कस करना है। उससे पहले हम देख लेते हैं कि अगर हम विक्रमी संवत के हिसाब से हिंदू पंचांग की तिथि देखें तो माघ महीना चल रहा है, कृष्ण पक्ष है यानी चांद घट रहा है। आज एकादशी है, एकादशी जिसे हम ग्यारस भी कहते हैं, कई जगह इस पे व्रत वगैरह किए जाते हैं। तो आज तिल दान करने वाली कोई एकादशी है। चलिए, सो, आज जो भी हम पढ़ेंगे डेली सीए या डेली जो भी हम कुछ करंट अफेयर पढ़ते हैं उसके पीडीएफ आपको कहाँ अवेलेबल होते हैं, वो आपको parcham के टेलीग्राम चैनल पे मिल जाते हैं। parcham classes नाम से टेलीग्राम पे चैनल है, उस लिंक, उस चैनल का लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप इस टाइटल पे क्लिक कीजिए, नीचे मोर आएगा उस पर क्लिक कीजिए, एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स दिए हुए हैं टेलीग्राम के, ऐप के, वेबसाइट के। parcham की जो ऐप है आईओएस पे भी ओपन होती है, वेब पे भी ओपन होती है, उसके स्टेप्स भी आपको मिल जाएंगे वहाँ पे। ठीक है जी। अच्छा, जिन बच्चों को वीकली या मंथली सीए मैगजीन चाहिए तो उनको टेलीग्राम पे नहीं मिलेगी, आपको parcham classes dot in website पे जाना होगा। मंथली मैगजीन जो होती है पूरे महीने के current affairs along with static points उसमें कैटेगरी वाइज कंबाइन करके सॉर्ट करके आपको दिए जाते हैं और वो सेवेंथ ऑफ एवरी मंथ तक अवेलेबल होती है इंग्लिश में, टेंथ ऑफ एवरी मंथ तक अवेलेबल हो जाती है हिंदी में। तो सात तारीख यानी कल आपको मंथली मैगजीन जनवरी की मिल जाएगी। ठीक है जी, ओके। जिन बच्चों के पास में सब्सक्रिप्शन है या फिर पीडीएफ बैंक है तो जो भी कुछ आप पढ़ते जाते हो करंट अफेयर का parcham के ऊपर, वो सब्सक्रिप्शन में सब ऐड होता जाता है। Daily, weekly, monthly, six monthly, yearly CA, जो भी टॉपिक्स यहाँ लिए जाएंगे सीए के, सब इसमें ऐड होंगे करंट अफेयर के। ओके, और पीडीएफ बैंक में बाकी सारे टॉपिक्स के भी ऐड हो जाते हैं। जिन बच्चों को जानना है ये कहाँ से लिया जा सकता है, ये parcham ऐप से लिया जा सकता है। ज़्यादा जानकारी के लिए please contact the helpline numbers और mail on parcham classes zero six at Gmail dot com या parcham ऐप में चैट कीजिए। तीनों जगह टीम मुस्तैद है आपको हेल्प करने के लिए। Got it? चलिए, हाँ जी, कल का सेशन जो था उसमें हमने जो आपसे क्वेश्चन किया था जाते जाते उसके डिस्कशन के साथ शुरुआत करते हैं। और कल काफ़ी सारे बच्चों की रिक्वेस्ट आई कि मैम हम लाइव चैट अटेंड नहीं कर पाते हैं बारह बजे जब सेशन प्रीमियर होता है, तो आप जो भी डिस्कशन बीच में किया करें उनका भी आंसर दे दिया कीजिए। तो yes, we will definitely be discussing that also. तो जाते जाते कल आपसे क्वेश्चन किया था, where is Talabira thermal power project located? Talabira thermal power project का जो नींव का पत्थर होता है, फाउंडेशन स्टोन है, वो ले किया गया कहाँ? Odisha. Odisha is the right answer. Very good, everybody answered it right. हमने कैसे याद किया था, किसी चीज़ को उड़ने नहीं देना है तो ताला लगा दीजिए, तालाबीरा ओडिशा एसोसिएशन हो जाएगा। फिर कल कुछ और चीज़ें मैंने आपसे पूछी थी वाइल डिस्कसिंग the news, जिसमें कल हम पढ़ रहे थे कि एल के आडवाणी जी को भारत रत्न कॉन्फर किया गया है और ये 2024 का दूसरा भारत रत्न है। मैंने आपसे पूछा था 2024 का पहला भारत रत्न किसको कॉन्फर किया गया, क्या आंसर है? बिल्कुल कर्पूरी ठाकुर जी, जो कि पूर्व सीएम रह चुके हैं बिहार के। फिर हम श्रीलंका की news डिस्कस कर रहे थे कि श्रीलंका ने फोर्थ ऑफ फेब को अपना इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट किया और उसी में मैंने आपसे पूछा था कि बताइए नेशनल फ्रूट क्या है श्रीलंका का, बिकॉज हमारे पड़ोसी देशों से उठ करके क्वेश्चन आ जाता है। तो आंसर बिल्कुल सही है, जैक फ्रूट, कटहल श्रीलंका का नेशनल फ्रूट है। देन हम बात कर रहे थे कैंसर से रिलेटेड कि कैंसर से second largest number of death होती है। कैंसर का डिस्कशन क्यों आया? क्योंकि फोर्थ फेब को ही वर्ल्ड कैंसर डे मनाया जाता है, है ना। सो, इससे कैंसर का डिस्कशन आया और मैंने आपसे पूछा था चलिए बताइए फर्स्ट लीडिंग कॉज क्या है डेथ का इन द वर्ल्ड, और वो है हार्ट डिजीजेस। डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट के हिसाब से दिल की बीमारियों से सबसे ज़्यादा लोग दुनिया में मरते हैं। दिल का ख्याल रखिए। चलिए अच्छा, यहीं पे अब डिस्कशन ये भी कर लेते हैं। चलो फर्स्ट फर्स्ट फेब को कौन सा इंपॉर्टेंट डे आता है? Indian coast guard day. Second Feb को वर्ल्ड वेटलैंड डे। ओके, हमने देखा फोर्थ फेब को कैंसर डे। ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हम करते जा रहे हैं, राइट। अब हम आगे बढ़ते हैं और आज यानी सिक्स्थ ऑफ फेब्रुअरी के इंपॉर्टेंट डे पे पहुंचते हैं। आज बहुत ज़्यादा पॉपुलर नहीं माना जाता लेकिन बहुत क्रिटिकली इंपॉर्टेंट डे है, and that is international day of zero tolerance for female genital mutilation. Female के जो जेनाइटल्स होते हैं, जैसे मेल्स के जेनाइटल्स होते हैं पीनिस एरिया होता है, फीमेल के जो जेनाइटल्स होते हैं उसके अंदर वल्वा एरिया आता है, वेजाइनल एरिया आता है। सो जो जेनाइटल एरिया होता है उसको म्यूटिलेट कर दिया जाता है, कट कर दिया जाता है। कई केसेस में क्लिटोरिस काट दिया जाता है, बर्न कर दिया जाता है। कई केसेस में जो बाहर फोल्ड्स होते हैं फीमेल जेनाइटल्स के उनको कट कर दिया जाता है। और ये ऐसा नहीं है कि बहुत प्रिमिटिव एरियाज में हो, नहीं, ये कई सारी सोसाइटीज़ में मिलियंस ऑफ फीमेल्स पर्टिकुलरली इलेवन या ट्वेल्व से लेकर के फिफ्टीन इयर्स ओल्ड जो गर्ल्स होती हैं उनमें ये म्यूटिलेशन किया जाता है। मान्यता होती है कि ऐसे में उनकी वर्जिनिटी बहुत ज़्यादा प्रिजर्व रहेगी, उनके अंदर लिबिडो नहीं होगी, सेक्सुअल इंटीमेसी लाने की पार्टनर्स के साथ में बहुत जल्दी, या फिर कुछ और टैबूज भी होते हैं कि इससे आपकी हेल्थ ठीक रहेगी, आपकी रिप्रोडक्टिव हेल्थ ऐसी रहेगी वैसी रहेगी। बट देन साइंस के हिसाब से देखें और सोसाइटल एंगल से भी देखें तो आगे जाकर के इन फीमेल्स के अंदर जिनको जेनिटल म्यूटिलेशन से गुजरना पड़ता है बहुत तरह के कॉम्प्लेक्स और इश्यूज होते हैं। और ऑब्वियसली साइंस के हिसाब से आप देखोगे, मेडिकल एंगल से आप देखोगे तो ये बहुत ही हार्मफुल टेंडेंसी है या एक प्रैक्टिस है जो कि सोसाइटी में चलती है। और इसी के अगेंस्ट इसी के अगेंस्ट आवाज़ उठाने के लिए और अवेयरनेस डालने के लिए zero tolerance of female genital mutilation day को ऑब्जर्व किया जाता है इंटरनेशनली। कब? कब? सिक्स्थ ऑफ फरवरी को, छः फरवरी को। तो आप बिल्कुल ऐसे इसको याद रख सकते हो, छी, you are not suppose to cut anybody's genitals, नहीं कट करने की ज़रूरत है आपको, ठीक है। सो इस तरह से आप इसको चाहें तो याद कर सकते हैं। Six of February international day of zero tolerance for female genital mutilation.
समझ में आ गया? मीनिंग भी समझ में आ गया? बिकॉज ऑब्वियसली आप लोगों के दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चंस आएंगे, ये क्या होता है, होता भी है क्या, ऐसा भी किया जाता है? बिल्कुल ऐसा होता है। सो, uh, 6 February को international day of zero tolerance for female genital mutilation observe किया जाता है। और इस बार की थीम क्या रही? Her voice her future. You are nobody to decide कि उनके जेनाइटल्स कट करने हैं, बर्न करने हैं, स्टिच करने हैं। Yes, all these things also happen. So her voice her future, और यूनिसेफ की तरफ से इस डे को ऑब्जर्व किया जाता है, यूएन की तरफ से टू बी मोर प्रिसाइज। चलिए अगला दिन जो आ रहा है सिक्स्थ ऑफ फेब्रुअरी को, वो है सेफर इंटरनेट डे। इंटरनेट की दुनिया आजकल बहुत प्रेवलेंट होती जा रही है, इसलिए सेफ इंटरनेट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये डे भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा, सेफर इंटरनेट डे। ओके, तो आप ऐसे ध्यान रखते हो कि फीमेल जेनिटल म्यूटिलेशन होता है, ये सब आपको कैसे पता पड़ा? किसी और देश में हो रहा है, आपको यहाँ बैठे कैसे पता पड़ा? इंटरनेट की वजह से पता पड़ा। तो दोनों दिन एक साथ याद कर लीजिएगा, सिक्स्थ ऑफ फेब्रुअरी को, uh, intolerance for female genital mutilation भी है एंड सेफर इंटरनेट डे भी है सिक्स्थ ऑफ फेब्रुअरी को ही। थीम क्या रही जी? थीम रही together for a better internet. इस बार ज़्यादा फोकस दिया जा रहा है कि चिल्ड्रन और जो यंग पीपल हैं उनके लिए इंटरनेट को सेफ बनाया जा सके, बिकॉज हम फोटोज़ तो बड़े आराम से डाल देते हैं, अपनी वीडियोस बड़े आराम से डाल देते हैं और उनकी मैल, अ, प्रैक्टिसेस में उनको यूज़ कर लिया जाता है। सो सेफ बनाना, so together for a better internet, better internet keyword आपके लिए इस बार का थीम में रहेगा। गॉट इट? दोनों डे समझ में आ गए, दिमाग में टिक गए? हम्म, आ जाइए। बनवारी लाल पुरोहित जी, इन्होंने रिजाइन कर दिया है गवर्नर के पोजीशन से। कौन से स्टेट के गवर्नर के तौर पे सर्व कर रहे थे ये अभी? पंजाब के। और जो पंजाब का गवर्नर होता है वो कहाँ का एडमिनिस्ट्रेटर होता है, बताइए जल्दी, कहाँ का होता है जी? बिल्कुल चंडीगढ़ का होता है। सो, अ, पंजाब के गवर्नर बनवारी लाल पुरोहित जी जो हैं उन्होंने रिजाइन कर दिया है और उन्होंने निजी कारण बताए हैं, इसके लिए कोई और रीज़न नहीं दिया है। अभी तक इस पोजीशन पे कोई नहीं आया, अटकलें लगाई जा रही हैं कि किरण बेदी जी को बनाया जाएगा, पर अभी ये news कंफर्म बिल्कुल नहीं है। सो हम इसको नहीं मानेंगे, दिमाग में टिकाइएगा मत वरना याद हो जाती हैं चीज़ें, ठीक है। सो सिर्फ इतना याद रखिए, अभी बनवारी लाल पुरोहित जी ने किया है रिजाइन और, अ, उन्होंने गवर्नर पोजीशन से हटे हैं वो, तो साथ ही साथ यूनियन टेरिटरी जो है चंडीगढ़ उसके एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पे भी हटे। जो भी इंसान पंजाब का गवर्नर होता है वो चंडीगढ़ का एडमिनिस्ट्रेटर भी हो जाता है, ठीक है जी। नाउ अच्छा, इससे पहले पंजाब के गवर्नर बनने से पहले कौन से स्टेट के गवर्नर के तौर पे काम कर चुके हैं पुरोहित जी? तो ये तमिलनाडु के गवर्नर रह चुके हैं 4 साल के लिए। Okay, he has served as the governor of Tamil Nadu for 4 years before becoming the governor of Punjab. याद रखेंगे दोनों चीजें। अगली news, ग्रैमी अवार्ड्स किए गए पेश यानी दिए गए, सेरेमनी होल्ड की गई और इस बार इंडिया छाया रहा। सो, इंडिया के लिए एक तरह से आप मान लीजिए डेडिकेटेड था ये ईयर फॉर द ग्रैमीज। अब इंडिया से शंकर महादेवन हैं, फ्लूटिस्ट चौरसिया जी हैं, इनको मल्टीपल ग्रैमी अवार्ड्स, नहीं not Shankar Mahadevan, sorry, Zakir Hussain ji, दिमाग में कुछ और चलता है, कई बार मुंह से कुछ और निकल जाता है, जैसे मैंने कल इंडिपेंडेंस ईयर 1945 बोल दिया, इमेजिन। सो ऐसा कई बार हो जाता है, काइंडली मैं I should kindly avoid doing it. So Grammy award Indians के लिए छाया रहा। देखते हैं जाकिर हुसैन जी को मल्टी अवार्ड्स मिले हैं और जो फ्लूटिस्ट हैं, जो बांसुरी वादक है चौरसिया जी, उनको मल्टी अवार्ड्स मिले हैं। तो चलो एक एक करके देखते हैं और अदरवाइज भी जो ग्लोबल लेवल पे अवार्ड्स मिले हैं उनको भी देखते हैं। ग्रैमीज 2024 में शंकर महादेवन, जाकिर हुसैन, इन लोग, ये दो प्रोमिनेंट लोग हैं, जाकिर हुसैन जी, शंकर महादेवन जी, इनका एक ग्रुप है, उस ग्रुप का नाम है, बैंड है या ग्रुप है, उसका नाम है शक्ति। ठीक है, इनका ग्रुप कौन सा है? शक्ति नाम का, और उसको मिला है best global music album award. Global music album, album होती है जिसमें बहुत सारे सॉन्ग्स होते हैं, so best global music album award इस बार किसको मिला है? शक्ति जो इनका ग्रुप है उसको मिला है। और उसी के अंदर बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम कौन से सॉन्ग के लिए दिया गया? ये दिस मोमेंट, ये जो एल्बम अवार्ड है ये मिला शक्ति को है, for which song? This moment, this moment. So sixty six annual Grammy awards हुए, एक एक करके कहानी शुरू करते हैं। सिक्सटी सिक्स एनुअल ग्रैमी अवार्ड्स हुए, कौन सा एडिशन हुआ? सिक्सटी सिक्स एडिशन था ये। कहाँ हुए ये? लॉस एंजलिस कैलिफोर्निया के अंदर ये अवार्ड सेरेमनी कंडक्ट की गई, राइट। अब उसके अंदर शक्ति एक फ्यूजन म्यूजिक ग्रुप है, ओके, फ्यूजन यानी इंडियन और वेस्टर्न म्यूजिक का ग्रुप है, जिसके अंदर तबला माइस्ट्रो जाकिर हुसैन, जो कि पद्म विभूषण से पिछले साल सम्मानित किए गए थे, 2023 में पद्म विभूषण मिला था इनको, सिंगर शंकर महादेवन, ये लोग मेन दो लोग हैं और इनको Grammy award for best global music album, याद रखिएगा कैटेगरी याद रखना है, और सॉन्ग कौन सा था? दिस मोमेंट, इसके लिए दिया गया। ठीक है जी। अब इनके इस ग्रुप के अंदर और भी लोग हैं। सो एल्बम में कुछ लोग फीचर किए गए हैं, यानी कि उनको दिखाया गया है। गिटारिस्ट जॉन मैकलॉलिन, हुसैन तो हैं ही, जाकिर हुसैन, महादेवन हैं ही, शंकर महादेवन, वायलिनिस्ट गणेश राजगोपालन भी हैं और परक्यूशनिस्ट जो कि परक्यूशन इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं सल्व गणेश विनायकरम। तो ये चार इंडियंस हैं, जाकिर हुसैन, शंकर महादेवन, गणेश राजगोपालन एंड सल्व गणेश विनायकरम, ये चार और एक साथ में गिटारिस्ट हैं जॉन मैकलॉलिन। इन पांच लोगों का ये पूरा ग्रुप रहा, ये पूरी एल्बम रही जिसमें ये सब लोग फीचर हुए। और एल्बम का नाम क्या है? क्या नाम है एल्बम का? अभी अभी हमने देखा, एल्बम का नाम है शक्ति, और कौन सा सॉन्ग है उसमें भी? दिस मोमेंट। ठीक है, तो ये सब आप याद रखोगे ही रखोगे। उसी के साथ साथ जाकिर हुसैन जी जो हैं उनको दो और ग्रैमी अवार्ड्स कल मिले हैं, two more Grammy awards. Okay, कौन सा है? पहला उनको मिला बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक परफॉर्मेंस, वो हमने देखा था अभी, अ, शक्ति को best, best global music album था, ठीक है। ये best global music performance for Pashto, Pashto, Pashto song के लिए बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक परफॉर्मेंस का अवार्ड मिला है। और साथ ही साथ best contemporary music instrumental album, contemporary instrumental album as we speak, तो पश्तो याद रखिएगा, एज वी स्पीक याद रखिएगा, इन दोनों के लिए भी ग्रैमी मिले हैं। पश्तो हो गया बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक परफॉर्मेंस और एज वी स्पीक हो गया बेस्ट कंटेम्प्ररी इंस्ट्रूमेंटल एल्बम। और ये दोनों ही अवार्ड इन्होंने शेयर किए हैं इनके साथ। कौन है ये व्यक्ति? ये हैं राकेश चौरसिया। अगर आपको ध्यान हो, बहुत लेजेंडरी फ्लूटिस्ट हैं हरि प्रसाद चौरसिया जी, है ना, जो बांसुरी बजाते थे, थे तो उन्हीं के पुत्र हैं ये राकेश चौरसिया जी, और इनको भी इन दोनों ग्रैमीज में साथ में, अ, शामिल ये हुए हैं। He was a party to it, right. तो चलिए अब बाकी देख लेते हैं। ये तीन चीज़ें तो हमने देख ली बिकॉज यहाँ पे इंडियन शामिल थे। Best global music album Indian musician Shankar Mahadevan, Zakir Hussain ji की मेन है ये, फ्यूजन बैंड है शक्ति, उसमें दो और इंडियंस शामिल थे। Best contemporary instrumental album as we speak, as we speak को मिला है, जिसमें जाकिर हुसैन हैं ही, राकेश चौरसिया हैं, साथ में एडगर मेयर हैं और बेला फ्लेक हैं। बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक परफॉर्मेंस, इसमें पश्तो के लिए ये अवार्ड मिला है, अगेन सेम लोगों को, जाकिर हुसैन, राकेश चौरसिया, बेला फ्लेक एंड एडगर मेयर को। उसके अलावा ये तीन भी बहुत इंपॉर्टेंट कैटेगरीज हैं। Song of the year, Grammys में सॉन्ग ऑफ द ईयर किसको मिला है? बिली एलिश को, what was I made for, Barbie movie जो थी उसका, what was I made for by Billie Eilish. And album of the year Taylor Swift का मिडनाइट्स। टेलर स्विफ्ट चार बार सेम कैटेगरी के अंदर अवार्ड लेने वाली फर्स्ट पर्सन बन गई हैं। First person to win this category four times. Midnights के लिए album of the year Taylor Swift. And record of the year, records होते हैं ना बड़े-बड़े रिकॉर्ड्स जो ग्रामोफोन जैसा दिखाया जाता है ग्रैमी अवार्ड के अंदर, उसमें रिकॉर्ड्स बजाए जाते हैं, तो record of the year Miley Cyrus को फ्लावर्स के लिए मिला है। सो ये तीन कैटेगरीज जिनमें इंटरनेशनल अवार्डीज रहे विनर्स और ये तीन जिनमें इंडियन नाम छाए रहे, ये छह के छह आपको याद रखने हैं। यहाँ पे वापस मैं एक बार रिवीजन करा दूं। बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम आया शक्ति बैंड के नाम, बेस्ट कंटेम्प्ररी इंस्ट्रूमेंटल एल्बम आया as we speak, best global music performance आया पश्तो के नाम। ठीक है, चलिए अगली news आ रही है उत्तराखंड से। So UCC uniform civil code को लेकर के news है उत्तराखंड से। क्या news है और क्या होता है यूनिफॉर्म सिविल कोड, ये सब हमको समझना रहेगा। ओके, चलिए। So UCC final draft gets Uttarakhand cabinet nod. Uttarakhand के कैबिनेट ने अपनी मंजूरी दे दी है यूसीसी का, यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड का जो फाइनल ड्राफ्ट बना है, कैबिनेट ने बोला है हाँ जी ये ड्राफ्ट ठीक है, फाइनल है, अब इसको पेश किया जाएगा। So Uttarakhand cabinet has approved the final draft of uniform civil code. अब इसको असेंबली के दौरान असेंबली में पेश किया जाएगा और अगर वहां पे ये पास हो जाता है तो फिर UCC will be coming into implementation in Uttarakhand. और उत्तराखंड पहला ऐसा स्टेट बन जाएगा इंडिपेंडेंस के बाद में जो अपना खुद का यूनिफॉर्म सिविल कोड लेकर के आ रहा होगा। इससे पहले गोवा में यूनिफॉर्म सिविल कोड है, लेकिन वो पोर्टुगीज के टाइम का चला आ रहा है। अब आप बोलोगे मैम ये समझाओ तो क्या होता है यूनिफॉर्म सिविल कोड, news तो ठीक है। सो यूनिफॉर्म यानी सबके लिए बराबर, सिविल कोड यानी सारे नागरिकों को समान रूप से रहने और एक ही गाइडलाइंस फॉलो करने के लिए यूनिफॉर्म सिविल कोड लाया जाता है। ओके, अब इसको और सिंप्लीफाइड तरीके से समझाती हूँ, वापस इस स्लाइड पे हम लौटेंगे। यूनिफॉर्म सिविल कोड का मेन एम क्या है? ऐसा यूनिफॉर्म लीगल फ्रेमवर्क बनाइए जो सब सिटीजन्स पे लागू हो रिगार्डलेस ऑफ their religion. ऐसा नहीं है हिंदू के लिए अलग होगा, मुस्लिम के लिए अलग होगा, पारसीज अलग करेंगे, एक स्टेट के लोग अलग करेंगे, दूसरे स्टेट के लोग अलग करेंगे, नहीं। सारे जो सिटीजन्स हैं common law, common legal system, common rules and regulation के तहत गवर्न किए जाएं। कोई भी डिफ्रेंसिएशन नहीं आना चाहिए, कोई भी अलग अलग सिस्टम्स अलग अलग कम्युनिटीज़ के, रिलीजन के, स्टेट्स के नहीं होने चाहिए। ये होता है यूनिफॉर्म सिविल कोड। अब जब हम इसको स्टेट लेवल पे बात कर रहे हैं तो उत्तराखंड में जितने भी नागरिक हैं वो सब एक कॉमन रूल्स एंड रेगुलेशंस के अंडर में आएंगे, अपने अपने रिलीजन के बेसिस पे अलग अलग कानून उनके ऊपर लागू नहीं होंगे। For example Hindu marriage act बोलता है आप एक ही शादी कर सकते हो, मुस्लिम्स के केस में मल्टीपल शादियां अलाउड होती हैं, लेकिन अगर आप यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात करो, अगर ये लागू हो जाएगा किसी स्टेट पे तो वहाँ के समान सभी नागरिकों को समान कानून फॉलो करना पड़ेगा। आई बात समझ में? लेकिन इतनी सिंपल नहीं है जितनी मैंने बता दी, बहुत पेचीदा है ये मुद्दा। क्यों? क्योंकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कहीं भी यूनिफॉर्म सिविल कोड को एनफोर्स करने की बात नहीं की गई है कि आपको इसको लागू करना ही करना होगा। गाइडलाइन के तौर पे इसको जरूर मेंशन किया गया है कि होना चाहिए, चाहिए, पर कर सकते हो ये कहीं नहीं लिखा गया। अब देख लेते हैं। तो यही सारा मुद्दा यूनिफॉर्म सिविल कोड का। आ, थोड़े समय पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भी हिंट आउट किया था कि भाई इंडिया के ऊपर यूनिफॉर्म सिविल कोड लाने के बारे में हम विचार कर रहे हैं। तो बहुत बड़े मुद्दे उठ गए कि कैसे लाएंगे यूनिफॉर्म सिविल कोड, राइट। तो अब वो क्या मुद्दे हैं देख लेते हैं। आर्टिकल 44 जो कि directive principles of state policy पार्ट फोर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें आर्टिकल 44 बोलता है that state shall endeavour, endeavour मतलब कोशिश की जानी चाहिए। Okay, state shall endeavour to secure for the citizens a uniform civil code throughout the territory of India. यानी कि स्टेट यहाँ पे इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में कहा गया है कि इंडिया को कोशिश करनी चाहिए कि सभी नागरिक जो है वो समान यूनिफॉर्म सिविल कोड से रूल कर रहे हों। लेकिन एंडेवर वर्ड है, एनफोर्स वर्ड नहीं है। एनफोर्स होता मतलब आपको लागू करना है और एंडेवर मतलब आपको कोशिश करनी है, ठीक है। लेकिन अब अगर आप, ये तो हुआ यूसीसी के फेवर में एक आर्ग्यूमेंट जो दिया जाता है कि भाई क्यों ला रहे हो यूनिफॉर्म सिविल कोड, वो कहते हैं भाई कॉन्स्टिट्यूशन ने भी बोला है लाना चाहिए। लेकिन इसके अगेंस्ट का आर्ग्यूमेंट क्या है? अगेंस्ट का आर्ग्यूमेंट बोलता है कि यूसीसी हमारे फंडामेंटल राइट्स को वायलेट कर देगा। हमारे फंडामेंटल राइट्स क्या बोलते हैं? अगर आप देखोगे आर्टिकल 25 जो कहता है freedom to profess and practice one's religion, आप अपना रिलीजन प्रैक्टिस कर सकते हो आर्टिकल 25 के हिसाब से। अगर यूनिफॉर्म सिविल कोड आ जाएगा आप अपने रिलीजन के हिसाब से अपने रूल्स एंड रेगुलेशन बना ही नहीं पाओगे। आर्टिकल 29 बोलता है right to have a distinct culture. अगर यूनिफॉर्म सिविल कोड ले आओगे तो सबको समान कल्चर, समान रेगुलेशंस, समान कोड ऑफ कंडक्ट, सब चीज़ें समान फॉलो करनी पड़ेंगी, तो आपके फंडामेंटल राइट्स वायलेट होंगे। जो लोग अगेंस्ट बोलते हैं यूसीसी के, उनका ये आर्ग्यूमेंट होता है, राइट। इसी के साथ साथ यूसीसी कुछ प्रोविजंस जो कि आर्टिकल 371 देता है, आर्टिकल 371 कुछ स्टेट्स को जैसे नागालैंड हो गया, उनको ये स्पेशल राइट्स देता है कि आप अपने कस्टम्स, अपनी प्रैक्टिसेस, अपने कल्चर को अपने हिसाब से जिंदा रख सकते हो, मना मान सकते हो। आपके लैंड राइट्स डिफरेंट होंगे, आप अपने रिलीजियस फ्रीडम अलग you know celebrate कर सकते हो। तो ये आर्टिकल 371 भी फिर तो नल एंड वॉइड हो जाएगा या इसकी भी खिलाफत होगी। तो ये कुछ आर्ग्यूमेंट्स हैं जिसकी वजह से यूसीसी काफ़ी पेचीदा मुद्दा है नेशनल लेवल पे, ठीक है। अब बात करें उत्तराखंड की, तो भाई उत्तराखंड ने अपना फाइनल ड्राफ्ट तो कर लिया है अप्रूव, कैबिनेट की तरफ से नॉडिंग आ गई है। अब अगर इनकी असेंबली पास कर देती है तो ये क्या हो जाएगा, तो यूसीसी इंप्लीमेंट होने की पोजीशन में आ जाएगा। और अगर यूसीसी इंप्लीमेंट हो गया तो पहला स्टेट बनेगा कंट्री में आफ्टर इंडिपेंडेंस जिसने यूनिफॉर्म सिविल कोड लाया होगा, ठीक है। यूनिफॉर्म सिविल कोड एक, एक अजम्पशन लेकर के चलता है कि जो रूल्स एंड रेगुलेशन लागू किए जाते हैं या जो एक कॉमन लॉ होना चाहिए वो रिलीजन से हटके होता है। रिलीजन कहीं भी आपके वे ऑफ बीइंग में आड़े नहीं आना चाहिए, ये उसका एक अजम्पशन होता है, एक, uh, एक प्रेमिस होता है, ठीक है। लेकिन प्रैक्टिकली डिफ्रेंशिएट कर पाना बहुत डिफिकल्ट होता है। रिलीजन को आप अपने वे ऑफ बीइंग से कैसे डिफ्रेंशिएट करोगे, है ना। आपका रिलीजन आपकी हर एक चीज़ का हिस्सा होता है, इसीलिए ऐसी चीज़ों को लाने में रिलीजन एक बहुत बड़ा अवरोध बनकर के सामने आता है। यूसीसी ऑपरेशनल है गोवा में, गोवा में है, लेकिन वो पोर्टुगीज के टाइम से चला आ रहा है और अभी तक भी चल रहा है। वहाँ पे सब लोग के लिए कॉमन सिविल कोड होता है। समझ में आ गया सिविल कोड क्या है? तो भाई अगर यूसीसी लागू हो जाएगा तो मैरिज, डिवोर्स, जो भी मेंटेनेंस से रिलेटेड हुआ, प्रॉपर्टी से रिलेटेड हुआ, अडॉप्शन, इन सब में समान नियम लागू होंगे। और सबसे बड़ा तो आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा, क्योंकि धर्मों की अलग अलग कहानियां हैं यहाँ पे। चलिए अगली news आ रही है खेल के जगत से। तो फीफा वर्ल्ड कप 2026 का शेड्यूल हुआ है अनाउंस। फीफा वर्ल्ड कप पिछली बार 2022 में हुआ था, 2022 में हुआ था। हर चार साल के अंदर फीफा वर्ल्ड कप होता है, अगला 2026 में होगा। सो, अब कहाँ होगा, कितनी टीम्स होंगी, शुरू कब होगा, फिनाले कब होगा, ये पूरा शेड्यूल सामने आ गया है। सो, सबसे पहला जो मैच होगा जून 11 को होगा। Mexico will be playing as the opener Estadio Azteca. Estadio यानी स्टेडियम के लिए यूज किया जाता है। सो स्टेडियम एस्टेका जो है वहां पे 11 जून को फीफा वर्ल्ड कप शुरू होगा और Mexico will be playing in it. ठीक है, जो फिनाले होगा वो 19 जुलाई को होगा। तो 11 जून से लेकर के 19 जुलाई तक फीफा वर्ल्ड कप चलेगा 2026। सिक्स है भाई, 2024 नहीं है, 2026, दो साल आगे की हाँ जी बात हम कर रहे हैं। न्यूयॉर्क के न्यू जर्सी के अंदर फिनाले खेला जाएगा मेटलाइफ स्टेडियम के अंदर। होस्ट कौन करेगा इस बार फीफा वर्ल्ड कप? अब आप सोचोगे मैम अभी से क्यों पढ़ा रहे हो, दो साल बाद पढ़ लेंगे ना। एग्जामिनर पूछ लेगा बेटा कि 2026 में फीफा वर्ल्ड कप कौन होस्ट करेगा। सो, तीनों कंट्रीज के नाम पकड़ के रखो, USA, Canada, Mexico. USA, Canada, Mexico, map में साथ साथ ही आ जाते हैं। ठीक है, सो यूएसए, कनाडा, मैक्सिको ये तीनों मिलकर के होस्ट करेंगे फीफा वर्ल्ड कप 2026। और फीफा के प्रेसिडेंट कौन है? जियानी एन इन्फेंटिनो। अब हमने फीफा वर्ल्ड कप 2026 की बात की है और पुराने थोड़े स्टैट्स नहीं देखें तो नाइंसाफी हो जाएगी, है ना, हमारे साथ हो जाएगी, एग्जामिनर पूछेगा तो क्या करेंगे। सो 2022 के अंदर फीफा वर्ल्ड कप कहाँ हुआ? कतर, कतर के अंदर हुआ। विनर कौन था? अर्जेंटीना। हराया किसको? फ्रांस को। ठीक है, चलिए, सो अर्जेंटीना जीती, फ्रांस को हराया और फ्रांस उससे पहले टाइटल होल्डर था, यानी जीता हुआ था। अगर आप देखोगे 2018 में जब रशिया में फीफा वर्ल्ड कप हुआ था, फ्रांस वाज द विनर। यहाँ पे फ्रांस डिफेंड करने के लिए आया अपना टाइटल, पर डिफेंड नहीं कर पाया, अर्जेंटीना जीत गई। सबसे पहला football FIFA world cup men's में कब हुआ था? 1930 के अंदर हुआ था। तब सिर्फ मेंस में हुआ करता था, फीमेल में नहीं। फीमेल में काफी बाद में शुरू हुआ। विमेंस वर्ल्ड कप फीफा का 1991 में शुरू हुआ। ठीक है, सबसे ज्यादा बार जीतने वाली टीम मेंस में कौन सी है? ब्राजील है, पांच बार फीफा वर्ल्ड कप जीती है। और विमेन में अगर हम बात करें तो यूएसए है, फोर टाइम्स विनर। तो ये कुछ मैंने पॉइंटर्स आपको बता दिया। आगे चले चलिए। So appointment committee approves key appointments in ministries. ओ हो हो, आपकी जान को आफत थोड़ी और बड़ी है, बिकॉज अब आपको काफ़ी सारे सेक्रेटरीज के नाम याद करने पड़ेंगे। आ, ये ऐसे वैसे सेक्रेटरीज नहीं हैं, ये मिनिस्ट्रीज के सेक्रेटरीज हैं, एग्जामिनर पूछता है। ठीक है, सो अपॉइंटमेंट कमेटी जो होती है ऑफ कैबिनेट एसीसी, उन्होंने कुछ अपॉइंटमेंट पे मुहर लगाती है, हाँ जी ये होंगे, कुछ तो कर दिए गए हैं और कुछ अभी फ्यूचर में हो जाएंगे within a couple of days. So कौन कौन सी शफलिंग की गई है, देखते हैं। हेल्थ सेक्रेटरी किसको अपॉइंट किया गया है? अपॉइंट हो गए हैं अपूर्व चंद्रा, अपूर्व चंद्रा। सो देखिए, याद कराते चलती हूँ, एसी ज्यादा मत चलाओ, हेल्थ खराब हो जाएगी। तो हेल्थ सेक्रेटरी कौन है हमारे? अपूर्व चंद्रा है, ठीक है। संजय जाजू, ये अपूर्व चंद्रा जी जो थे ना, पहले इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग के सेक्रेटरी थे, इनको हेल्थ सेक्रेटरी बना दिया गया। तो इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग के सेक्रेटरी बन के कौन आया? Sanjay Jaju, Jaju. So new information and broadcasting secretary Sanjay Jaju. जा जा जल्दी से इंफॉर्मेशन को ब्रॉडकास्ट करके आ, जा जाजू, ओके। नहीं तो ऐसे भी कर सकते हैं, महाभारत में वो संजय थे ना, वो धृतराष्ट्र की को दिखता नहीं था, सो संजय पूरी कहानी सुनाया करते थे क्या क्या हो रहा है रणभूमि में, संजय तो वो सारी इन्फॉर्मेशन ब्रॉडकास्ट करते थे धृतराष्ट्र को। अगर आपको महाभारत का कॉन्टेक्स्ट पता है तो ऐसे कर लीजिए, नहीं तो संजय जा जा सबको इन्फॉर्मेशन ब्रॉडकास्ट कर, तो information and broadcasting secretary Sanjay Jaju. Ashish Kumar Bhutani बनेंगे सेक्रेटरी मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन के, सहकारिता जो है ना, मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन के ये बनेंगे। लेकिन हम कैसे याद करेंगे? भूटान, भूटान से हमारा काफ़ी कोऑपरेशन चलता है, अच्छा पड़ोसी देश है हमारा, ऐसे याद कीजिए। कोऑपरेशन हमारा किससे चलता है? भूटान से चलता है। सहयोग वाले कोऑपरेशन से याद कर लीजिए, कोऑपरेटिव वाला कोऑपरेशन तो बैठेगा नहीं, तो सहयोग से कर लीजिए। अनिल मलिक ये बनेंगे secretary ministry of women and child development के, ministry of women and child development, A M. सुबह सुबह विमेन को चाइल्ड डेवलपमेंट और रख रखाव में बिजी होना पड़ता है, है ना, इसीलिए मैम भी सेवन ए एम क्लास नहीं ले पाती है। So ministry of women and child development, A M, women and child के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टाइम होता है ए एम। सो अनिल मलिक, आप ऐसे याद रख सकते हो। तो छोटे छोटे हिंट मैंने दे दिए हैं, बाकी का काम आप इजी कर लीजिएगा अपना। सुमित्रा दावरा ये सेक्रेटरी बनेंगी ministry of labour and employment की। तो लेबर को एम्प्लॉयमेंट के लिए दौड़ना बहुत पड़ता है, दौड़ा दौड़ा करके एम्प्लॉयमेंट दिया जाता है, सो दौड़ा याद रखेंगे। विजय कुमार को चेयरमैन नाम दे दिया गया है, इनका नाम अनाउंस कर दिया गया है as the chairman of Inland Waterways Authority of India. Inland Waterways Authority of India Vijay Kumar. P Daniel secretary बनेंगे सेंट्रल विजिलेंस कमीशन के, एंड रश्मि चौधरी सेक्रेटरी बनेंगी सीआईसी सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन की। Got it? तो ये सारे नए अपॉइंटमेंट्स पे मुहर लग चुकी है, कुछ हो चुके हैं, कुछ अनाउंस कर दिए गए हैं। अब क्योंकि हम सेक्रेटरीज की बात कर रहे हैं, तीन इंपॉर्टेंट सेक्रेटरीज और देख लीजिए मेरी तरफ से एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन। सबसे पहला कैबिनेट सेक्रेटरी, कैबिनेट सचिव हमारे कौन से हैं? सेक्रेटरी को हिंदी में सचिव कहा जाता है। कैबिनेट सचिव राजीव गौबा, राजीव गौबा जी हैं। बिल्कुल सीधे दिमाग में डाल दीजिए ये नाम। प्रिंसिपल सेक्रेटरी प्राइम मिनिस्टर के कौन है? प्रधानमंत्री मोदी जी के प्रिंसिपल सेक्रेटरी कौन है? पी के मिश्रा जी, पॉपुलरली पी के मिश्रा कहा जाता है, प्रमोद कुमार मिश्रा। पीके ही होंगे, हाँ बिल्कुल, बेचारे पीके ही बन जाते होंगे, इतने सारे काम करने पड़ते हैं। सेक्रेटरी टू द प्रेसिडेंट कौन है? राजेश वर्मा, राजेश वर्मा जी। तो ये तीन नाम सीधे सीधे दिमाग में रखिएगा, इंपॉर्टेंट सेक्रेटरियल पोजीशंस हैं।
अगली खबर की तरफ आते हैं। अभी देखिए बजट सेशन चल रहा है, सो उसमें कुछ एक, अ, जो बिल्स हैं वो पेश किए जाएंगे और अगर अप्रूव हो जाएंगे तो वापस से हम डिटेल में पढ़ेंगे उनको, लेकिन अभी पेश किए गए हैं तो पढ़ लेते हैं। एक जो बिल पेश किया गया है public examination prevention of unfair means bill 2024, जो गवर्नमेंट COMPETITIVE एग्जाम्स जो हम बोलते हैं, सरकारी नौकरियों के अंदर चयन के लिए जो परीक्षाएं होती हैं, उनमें अनफेयर मीन्स को प्रिवेंट करने के लिए एक बिल पारित पेश किया गया है। So government introduces public examination prevention of unfair means bill 2024 in Lok Sabha. और उसको किसने मूव किया यानी पेश किसने किया है? So union minister Jitendra Singh ji ने उसको पेश किया है। अब इसका मेन उद्देश्य क्या है? जो मास लीकेज वगैरह हो जाते, पेपर लीक हो गए या कंप्यूटर सिस्टम्स के साथ कुछ छेड़छाड़ कर दी गई, तो बड़े पैमाने के ऊपर इंडिविजुअल बच्चे की चीटिंग की बात नहीं हो रही है, ये जो ऑर्गेनाइजिंग अथॉरिटीज़ होती हैं या जो एग्जामिनेशन हॉल में विजिलेंस वगैरह रखने के लोग होते हैं और वो अगर गड़बड़ियां कर दें, मास लेवल पे कर दें, उससे रिलेटेड ये बिल है, जिसकी वजह से एग्जाम के एग्जाम रद्द हो जाते हैं या रिजल्ट जो आता है फिर पता लगता है अरे नहीं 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 पेपर लीक हो गया था, वापस रद्द कर दीजिए, वापस से एग्जाम होगा। तो बहुत सारे बच्चों के जेन्युइनली करियर के साथ खिलवाड़ हो जाता है, राइट। एक आध बच्चा चीटिंग करता हुआ पाया जाए तो उसको टैकल किया जा सकता है। मास लेवल पे अगर रिक्रूटमेंट रद्द किया जाए तो बहुत पैसा भी इन्वॉल्व होता है, मेहनत भी इन्वॉल्व होती है, बच्चों का टाइम, करियर सब इन, उस पर दाव पे लगता है, इसलिए बिल पेश किया गया है। To check practices such as leakage of question paper या आंसर कीज आपने निकाल दी पहले ही, फिर डायरेक्टली या इनडायरेक्टली आप कैंडिडेट को असिस्ट कर रहे हो, किसी तरह से बड़े लेवल पे चीटिंग करवा रहे हो, टैम्परिंग कर रहे हो कंप्यूटर नेटवर्क के साथ जिसकी वजह से कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो ऐसे केसेस में, अ, जेल का प्रावधान रखा गया है मिनिमम 3 इयर्स, बढ़ा करके 5 साल भी किया जा सकता है, पर मिनिमम 3 साल का कारावास दिया जाए और जो फाइन है वो 10 लाख रुपीस तक का इंडिविजुअल केसेस में मैं बताऊं तो 3 साल तक की जेल हो सकती है, 10 लाख रुपए तक का फाइन हो सकता है अगर कोई इंसान इस तरह के मास फ्रॉडुलेंस के अंदर पकड़ा जाता है। ठीक है, अगर यही काम बड़े अथॉरिटीज़ के लेवल पे हो रहा है, सर्विस प्रोवाइडर के लेवल पे हो रहा है, तो दस करोड़, सॉरी, 1 करोड़ तक का फाइन का प्रावधान है, प्रोविजन है, राइट। मान लीजिए किसी को, अ, हमने, अ, पूरा कॉन्ट्रैक्ट दिया कि आपके कंप्यूटर्स या आपके लैब्स वगैरह के अंदर एग्जाम किए जाएंगे, आपके पूरे सिस्टम के अंदर एग्जाम किए जाएंगे, और उन्होंने ही कंप्यूटर सिस्टम्स में गड़बड़ी कर दी, तो वहाँ 1 करोड़ तक का फाइन लगाया जा सकता है और जो भी एग्जामिनेशन कंडक्ट कराने के लिए खर्चा आया था वो भी उनसे लिया जाएगा। ठीक है, अगर जो कैंडिडेट होता है, इंडिविजुअल बच्चा जो जा रहा है और एग्जाम दे रहा है, या उनके साथ में कई बार ऐसे बच्चे आते हैं ना, अ, स्क्राइब जिन्हें हम बोलते हैं, जो उनके बिहाफ पे लिख रहे होते हैं, अटेम्प्ट दे रहे होते हैं, क्योंकि वो बच्चा इनकेपेबल है, वो बोलता है और वो बच्चा लिखता है, स्क्राइब होता है, उनके ऊपर ये रूल्स लागू नहीं हो रहे हैं। ये सिर्फ ऑर्गेनाइजिंग या विजिलेंस या जो लोग, अ, कैंडिडेट नहीं है अदरवाइज धोखाधड़ी कर रहे हैं।
ओके, और इसमें ऐसा भी प्रपोज किया गया है कि जो, अ, डेप्यूटी सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस या असिस्टेंट कमिश्नर लेवल की जो ओहदे पे होते हैं ना, वही लोग इन ऑफेंसेस को टैकल करेंगे, इन्वेस्टिगेट करेंगे। इससे छोटे जूनियर लेवल के लोग इसको इन्वेस्टिगेट नहीं करेंगे। अभी देखिए ये सारा तो अभी हमने ब्रीफ मोटे-मोटे तौर पे पढ़ लिया क्योंकि अभी ये बिल पेश किया गया है। अगर ये बिल पास हो जाता है तो हम इसको वापस पढ़ेंगे और फिर एक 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 पॉइंटर्स और ढंग से पढ़ेंगे। वैसे मोटी-मोटी सारी बातें हमने कर ली है। तो कौन-कौन से एग्जाम से रिलेटेड ये बातें होनी, यूपीएससी के अंडर में, एसएससी के अंडर में, आरआरबी, देन, uh, एनटीए यानी national testing agency, IBPS etcetera, बहुत सारे जो भी गवर्नमेंट एग्जाम्स हैं उन सब के लिए ये लाया जा रहा है बिल। गॉट इट? चलो देन लोकसभा में एक और बिल इंट्रोड्यूस किया गया, Jammu and Kashmir local bodies laws amendment bill 2024। Jammu and Kashmir में जो लोकल बॉडीज होती हैं उनमें ओबीसीज को, अ, रिजर्वेशन देने के लिए ये बिल लाया गया है, to provide reservation to OBC in panchayat and municipal bodies in Jammu and Kashmir. So ये अमेंडमेंट सीक करता है कौन से एक्ट के अंदर, यानी कि ये अमेंडमेंट के लिए लाया गया है ना कि जो एग्जिस्टिंग लॉज हैं उनके एक्ट हैं उनके अंदर कुछ बदलाव किए जाएं। तो कौन से एक्ट के अंदर बदलाव हम चाह रहे हैं? Jammu and Kashmir Panchayati Raj act 1989 and Jammu and Kashmir municipal act 2000 और साथ ही साथ Jammu and Kashmir municipal corporation act 2000। तो इनमें बदलाव चाहे जा रहे हैं ताकि जो ओबीसीज हैं उनको, अ, जो लोकल बॉडीज हैं उनके अंदर रिजर्वेशन दिया जा सके। और ये किसने पेश किया? Minister of state for home Nityanand Rai ji ने इस बिल को इंट्रोड्यूस किया in the lower house. So ये स्टेट लेवल पे, अ, यूनियन टेरिटरी लेवल पे है, इससे पहले वाला अक्रॉस द नेशन के लिए लाया गया है। चलिए सैड डिमाइस की बात करते हैं। मेरे जैसे कुछ लोग, लोग जो कि अगर रॉकी मूवी के फैन हैं सो, uh, उनको ये चेहरा अच्छे से पता होगा और ये व्यक्ति अब नहीं रहे, इनका सैड डिमाइस हो गया है। Who is this person? He is Carl Weathers. Carl Weathers and he has passed away. और ये जाने जाते थे अपने role as Apollo Creed in Rocky movies. Rocky की जो पूरी सीरीज फ्रेंचाइज रही उसमें इन्होंने अपोलो क्रीड का रोल प्ले किया है। और सिल्वेस्टर स्टैलन ये जो मेन लीड रहे इन्होंने भी अपना शोक जताया है। ओके, देन अगली जो news है वो आ रही है अंबानी दुनिया में नंबर 2 और भारत में नंबर 1 रहे हैं किस चीज में, कौन से इंडेक्स में? सो ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स 2024। ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स 2024 कौन लेकर के आता है ये इंडेक्स? ये ब्रांड फाइनेंस जो कंपनी है उसके हिसाब से ये इंडेक्स आता है। और उसमें इंडियन, अ, बिजनेसमैन की बात, बिजनेसमैन की बात करें तो मुकेश अंबानी ने टॉप किया है और ग्लोबली अगर हम देखें तो सेकंड नंबर पे आए हैं इन गार्डिंग हिज ब्रांड, है ना। इससे मतलब क्या समझ में आ रहा है? ब्रांड गार्जियनशिप, अपने ब्रांड की, अ, जो, अ, ब्रांड पोजिशनिंग हो गई या वैल्यूएशन हो गई, उसको गार्ड करने में, उसको बनाए रखने में जो मुकेश अंबानी है, he has topped India and stood second on global level. First कौन आया भाई ग्लोबली? चाइना के हुआतेंग मा, चाइना बेस्ड टेंसेंट कंपनी है, उसके हुआतेंग मा है, ये फर्स्ट रहे हैं। अच्छा, 2023 में भी अगर हम देखें तो मुकेश अंबानी इंडिया से टॉप पे रहे थे। ये जो ग्लोब ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स है, एक ग्लोबल रिकॉग्निशन सीईओज को देता है जो कि अपने बिजनेस की वैल्यू को सस्टेनेबल मैनर में बनाए रख सकते हैं, अपने सारे स्टेक होल्डर्स की नीड्स का ध्यान रखते हैं। स्टेक होल्डर यानी जो जो भी उस कंपनी से जुड़े हुए हैं, पैसा लगा रखा है, बेनिफिशियरी हैं, उनका ध्यान रखते हैं और अपनी कंपनी को सस्टेनेबल तरीके से चला रहे हैं, यानी उनकी जो ब्रांड वैल्यू है वो मेंटेन किए हुए हैं, उनको ये अवार्ड दिया जाता है या उस उस रैंकिंग में ऊपर रखा जाता है। मुकेश अंबानी सेकेंड पोजिशन पे ग्लोबली 2023 की रैंकिंग में भी थे और ये टॉप पे एक कैटेगरी में रहे हैं, डाइवर्सिफाइड कॉन्ग्लोमरेट्स। सो अगर हम इस ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स में एक कैटेगरी देखें, डाइवर्सिफाइड कॉन्ग्लोमरेट्स कैटेगरी, तो उसमें ग्लोबली टॉप किया है मुकेश अंबानी ने, बाकी ओवरऑल ग्लोबली सेकंड पोजीशन पे रहे हैं। Jio strongest brand from India के तौर पे रैंक किया गया ग्लोबल 500 में 2024 के अंदर, और पिछले साल भी ये टॉप पे था, इंडियाज स्ट्रॉन्गेस्ट ब्रांड की तरह उभर के ये आया था। ठीक है, स्ट्रॉन्गेस्ट ब्रांड फ्रॉम इंडिया, ये ध्यान रखिएगा। ओके, सो जियो को स्ट्रॉन्गेस्ट ब्रांड फ्रॉम इंडिया मिला है पिछले साल भी और इस साल भी, और मुकेश अंबानी पिछले साल भी इंडिया में टॉप पे थे, इस बार भी टॉप पे हैं। चलें आगे। ओके, अगली news आ रही है, आरईसी को एक और अवार्ड मिला है भाई। आरईसी अवार्ड पे अवार्ड जीती जाती है, तो एक और अवार्ड मिला है, कौन सा अवार्ड है देख लेते हैं। So REC wins best green bond corporate award. Green bonds यानी कि ऐसे बॉन्ड्स इशू किए गए जिनसे जो पैसा आएगा वो ग्रीन टेक्नोलॉजीज वगैरह के अंदर लगाया जाएगा, ग्रीन सॉल्यूशंस के अंदर लगाया जाएगा। सो ग्रीन सोल्यूशन से रिलेटेड जब बॉन्ड्स इशू किए जाते हैं उनको ग्रीन बॉन्ड कहा जाता है। रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन लिमिटेड या आरईसी लिमिटेड, उसको prestigious best green bond award मिला है। कहाँ पे? The Asset triple A award for sustainable finance 2024। कहाँ पे नहीं, कौन सा अवार्ड, तो ये प्रॉपर नेम है उस अवार्ड का। बेस्ट ग्रीन कॉर्पोरेट अवार्ड तो है, पर टाइटल क्या है उस अवार्ड का? उसका नाम है the Asset triple A award for sustainable finance 2024। तो ग्रीन बॉन्ड्स इशू करने की वजह से इनको ये अवार्ड दिया गया है। आरईसी ने 750 मिलियन यूएस डॉलर्स के ग्रीन बॉन्ड्स इशू किए थे अप्रैल 2023 में। इतने बड़े पैमाने पे किसी भी कंपनी ने साउथ या साउथ ईस्ट एशिया में ग्रीन बॉन्ड्स इशू नहीं किए हैं इतने बड़े लेवल पे, और इसकी वजह से largest ever green senior green bond issue करने के लिए आरईसी को ये अवार्ड दिया गया है।
आरईसी के बारे में देख लेते हैं। महारत्न कंपनी है, मतलब सबसे हाईएस्ट कैटेगरी पे हम रखते हैं इसको सीपीएसई में। मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंडर में आती है। नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है, यानी कि बैंक नहीं है लेकिन ये फंडिंग प्रोवाइड करती है और, अ, इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस कंपनी, इंफ्रास्ट्रक्चर्स के लिए फाइनेंस प्रोवाइड करती है। अगर आपको पावर सेक्टर में पहले थी, अब बाकी सेक्टर्स में भी देती है ये फंडिंग, अगर आपको कोई भी प्रोजेक्ट शुरू करने हैं। 1969 में इसको शुरू किया गया था। इसके सीएमडी कौन है? विवेक कुमार देवांगन। विवेक कुमार देवांगन जी हैं। ओके, अगली खबर आ रही है एस्ट्रोसैट से रिलेटेड। एस्ट्रोसैट इंडिया का एक solar, not solar, space telescope समझिए, ठीक है। अलग अलग वेवलेंथ्स के ऊपर साइमल्टेनियसली पोलराइज्ड एक्सरेज को स्टडी कर सकता है, कैप्चर कर सकता है। और ये इंडिया ने लॉन्च किया था 2015 में। कब लॉन्च किया था? 2015 के अंदर। नाम क्या है? एस्ट्रोसैट। अब इसी एस्ट्रोसैट ने बहुत अच्छे से कुछ कैप्चर किया है इंफॉर्मेशन, पहली बार एक ब्लैक होल से रिलेटेड, और वो फर्स्ट टाइम है कि कैप्चर की गई है और उसी से रिलेटेड अब हम news पढ़ेंगे, ठीक है। तो news एस्ट्रोसैट से रिलेटेड है। एस्ट्रोसैट क्या है बाद में अभी और बता दूंगी मैं। AstroSat detects polarised high energy X-rays, polarised high energies X-rays को कैप्चर करता है। ये इसने डिटेक्ट किया है for the first time from a black hole. Black hole से पहली बार जो एक्सरेज निकलती हैं, पोलराइज्ड एक्सरेज, उनको डिटेक्ट किया है हमारे एस्ट्रोसैट ने। सो, इंडिया का स्पेस टेलीस्कोप है एस्ट्रोसैट, जो कि x-ray polarisation Cygnus X one black hole, Cygnus X one black hole अभी तक का सबसे प्रोमिनेंटली जाना गया ब्लैक होल है और, अ, इस्टेब्लिश्ड है कि हाँ हमारी गैलेक्सी में है ये ब्लैक होल, और वहाँ से जो पोलराइज एक्सरेज हैं उनको डिटेक्ट किया है हमारे एस्ट्रोसैट ने। ये जो सिग्नस एक्स वन है, one of the first confirmed black holes है हमारी गैलेक्सी का कि हाँ भैया ये ब्लैक होल है। सबसे पहले जो ब्लैक होल्स कंफर्म किए गए थे उनमें सिग्नस एक्स वन भी है, और ये 20 टाइम्स हैवियर है सन से, और अर्थ और सन की जितनी दूरी है ना उसके 400 गुना ज़्यादा दूर ये ब्लैक होल अर्थ से है, और वहां से जो पोलराइज एक्सरेज आई हैं उनको डिटेक्ट किया है हमारे एस्ट्रोसैट ने। एक्स्ट्रो, अब देखो नॉर्मल एक्सरेज जब मेजर की जाती है ना तो सिंपली इतना पता चलता है, जैसे कोई भी ऑब्जेक्ट होता है वो एक्सरेज फेंक रहा है, उसको आपने डिटेक्ट किया तो आपको एनर्जी या इंटेंसिटी ऑफ रेडिएशन का पता लग जाएगा, उससे आप ये आइडिया लगा सकते हो कोई चीज़ कितनी पास है या कितनी दूर है, सिंपल। लेकिन जब आप पोलराइज्ड एक्सरेज डिटेक्ट कर लेते हो तो उससे आपको उसकी जो, अ, इलेक्ट्रिक फील्ड है उसके मूवमेंट का भी आइडिया लगता है, कैसे कब कहाँ चेंज हो रही है। तो उसकी वजह से ब्लैक होल्स की काफ़ी सारी और प्रॉपर्टीज़ और ज्योमेट्री का आप आइडिया लगा सकते हो, उसके साइज़ का आइडिया लगा सकते हो, ना सिर्फ डिस्टेंस। इसके केस में आप थोड़ी बहुत चीज़ें ही पता लग सा-, लगा सकते हो, लेकिन पोलराइज्ड एक्सरेज जब आप डिटेक्ट कर लेते हो तो you get to know a lot more about that particular celestial, uh, object या फिर सेलेस्टियल थिंग। अब वो, uh, ब्लैक होल हो सकता है, वो कोई प्लैनेट हो सकता है, कोई स्टार हो सकता है। अभी हम ब्लैक होल के कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे हैं।
चलिए, AstroSat, like I told you, India का पहला स्पेस एस्ट्रोनॉमी ऑब्जर्वेटरी है। एस्ट्रोनॉमी ऑब्जर्वेटरी सरल भाषा में बोले तो स्पेस टेलीस्कोप है। ओके, और इसको 28 सितंबर 2015 को लॉन्च किया गया था P S L V C thirty X L पे। रॉकेट्स या लॉन्च व्हीकल्स इंपॉर्टेंट होते हैं सभी इंपॉर्टेंट मिशंस के। और इसको 650 किलोमीटर की ऑर्बिट के अंदर 6 डिग्री इंक्लिनेशन पे स्थापित किया गया। इसकी यूनिक बात यह है कि broadband simultaneous multi wavelength observation कर सकता है, यानी अलग-अलग वेवलेंथ पे एक साथ ये चीज़ों को डिटेक्ट कर सकता है। और इसमें 5 टेलीस्कोप्स लगे हुए हैं जिसकी वजह से ऐसा करना पॉसिबल हो सकता है। अगर आप ये पिक्चर देखोगे ना ध्यान से, आ जाओ, सो देखो 5 टेलीस्कोप्स कौन से हैं, ये पांचों के नाम यहाँ लिखे गए हैं। तो हर एक के नाम याद रखना ज़रूरी नहीं है अनलेस आप यूपीएससी दे रहे हो, बट अदरवाइज सिर्फ इतना ध्यान रखिएगा 5 टेलीस्कोप्स इसमें हैं। ठीक है जी, चलिए आ जाइए। ओके, देन जो आप अगली खबर देख रहे हो, India state of forest report. अब ये ऐसा नहीं है कि अभी रिलीज हुई है, ये जो लास्ट रिपोर्ट है 2021 की रिपोर्ट हमारे पास लास्ट आई थी 2022 में, if I am not mistaken. लेकिन अभी हम वापस ये क्यों पढ़ रहे हैं, बिकॉज अभी जो लोकसभा के अंदर डिस्कशन हुए तो एक रिटर्न रिप्लाई के अंदर इस रिपोर्ट के मेंशन किया गया, तो पढ़ लेते हैं। अब वापस से अगर news में आई है तो पूछी जा सकती है। तो India state of forest report कौन इशू करता है? Forest survey of India Dehradun है। वो हर 2 साल के अंदर यानी बायनियली फॉरेस्ट कवर जो भी है इंडिया का उसको स्टडी करता है कि कितना बड़ा हुआ है, कितना कम हुआ है फॉरेस्ट कवर, जंगल एरिया कितना बड़ा हुआ है, और उसकी जो फाइंडिंग्स हैं एक रिपोर्ट के अंदर पब्लिश करके निकाल देता है। उसको हम कहते हैं India state of forest report, I S F R. यहाँ तक की बात समझ में? ठीक है। हमारे पास लास्ट रिपोर्ट जो आई 2021 की, उसके हिसाब से इंडिया में जो फॉरेस्ट कवर है 2017 से 2021 में कितना बढ़ा है? Fifty five one six, five five one six, five thousand five hundred and sixteen kilometre square, square kilometre बढ़ा है। 2017 से 19 और 19 से 21, इन 4 सालों के अंदर forest cover 5516 square kilometre increase हुआ है इन इंडिया। यहाँ तक बात समझ में आ गई? ठीक है। एरिया वाइज अगर हम देखें, सबसे ज्यादा बड़ा फॉरेस्ट कवर कौन से स्टेट के अंदर है? मध्य प्रदेश के अंदर है, फॉलोड बाय अरुणाचल, छत्तीसगढ़, ओडिशा, महाराष्ट्र। अगर हम परसेंटेज एरिया की बात करें, यानी स्टेट का खुद का जितना भी एरिया है, छोटा स्टेट है तो छोटा एरिया होगा, बड़ा स्टेट है तो बड़ा एरिया होगा, तो जो भी स्टेट का एरिया है उसके बनस्पत कितना प्रतिशत, यानी उसके मुकाबले कितना प्रतिशत फॉरेस्ट के अंदर घिरा हुआ है, what ever is the area, उसका मैक्सिमम हिस्सा फॉरेस्ट के अंदर हो, उसके हिसाब से टॉप पे कौन है? मिजोरम है। So overall area forest cover का सबसे ज्यादा कहाँ है? मध्य प्रदेश में है, लेकिन अपने स्टेट के एरिया का मैक्सिमम परसेंटेज फॉरेस्ट के अंदर घिरा हुआ मिजोरम में, then Arunachal, Meghalaya, Manipur, Nagaland, mostly north eastern state में आपको देखने को मिलेगा, बिकॉज स्टेट्स का साइज कंपेरेटिवली छोटा है यहाँ पे। ठीक है जी, चलिए अगली जो खबर आ रही है वो ब्लैक नेक्ड क्रेन्स की आ रही है। ये भी सेम सीन रहा कि लोकसभा के अंदर एक रिप्लाई के अंदर ब्लैक नेक्ड क्रेन्स का जो पॉपुलेशन है लद्दाख के अंदर उसका डिस्कशन हुआ और इसलिए हम इसको पढ़ रहे हैं।
So black necked cranes, wild life institute of India है, उन्होंने एक सर्वे किया लद्दाख के अंदर 2016-17 में, और वहां पे ब्लैक नेक्ड क्रेन्स जो हैं इनकी आबादी 66 से 69 इंडिविजुअल्स पाई गई। अब ब्लैक नेक्ड क्रेन्स के लिए लद्दाख एक बहुत इंपॉर्टेंट हैबिटेट है। लद्दाख के अंदर एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, चांगथांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। हाँ, जो बच्चों, जिन बच्चों के पास में कोर्स होगा स्टैटिक जीके का, कल ही हमने वाइल्ड लाइफ सेंचुरी सारी कवर की है, तो उसके अंदर आपको चांगथांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी पढ़ाई थी मैंने। सो यहीं पे इंपॉर्टेंट हैबिटेट है ब्लैक नेक्ड क्रेन्स की। और सोकर वाइट, वेटलैंड कॉम्प्लेक्स जो है, जिसको रामसर साइट घोषित किया गया है ईयर 2020 के अंदर, यहाँ पे ब्लैक नेक्ड क्रेन्स अपनी ब्रीडिंग के लिए आती हैं। सो ब्लैक नेक्ड क्रेन्स के लिए लद्दाख एक बहुत इंपॉर्टेंट जगह है। अब ये जो ब्लैक नेक्ड क्रेन्स है, ग्रस निग्रिकोलिस इनको जूलॉजिकली कहा जाता है, ये schedule 1 of wild life protection act 1972 में लिस्टेड है। शेड्यूल 1 यानी हाईएस्ट डिग्री ऑफ प्रोटेक्शन इनको इंडिया में दिया जाता है, इनका देखरेख बहुत अच्छे से किया जा रहा है। और अपेंडिक्स 1 में साइट्स के भी शामिल हैं, इनकी खरीद बेच ट्रेड वगैरह नहीं की जा सकती, बिल्कुल प्रोहिबिटेड वाली में आती है ये। Got it? चलिए अगली जो खबर आ रही है वो हिमाचल प्रदेश से है। डस्टेड अपोलो बटरफ्लाई, ये जो बटरफ्लाई आप देख रहे हो डस्टेड, देखो ऐसा लग रहा है कोई पाउडर छिड़का हुआ है। Dusted Apollo butterfly sighted for the first time in Himachal Pradesh. Himachal Pradesh में पहली बार डस्टेड अपोलो बटरफ्लाई देखी गई है। ये जो बटरफ्लाई है यूजुअली हाई ऑल्टीट्यूड्स में यानी ऊंचाइयों पे पाई जाती है। जैसे कि आप देखेंगे सो लद्दाख से लेके वेस्ट नेपाल तक 3500 से 4800 मीटर ऊंचाई तक ये पाई जाती है। ये याद रखने की आपको ज़रूरत नहीं है। यूपीएससी जो बच्चे देते हैं ना, आईएएस वगैरह के एग्जाम देते हैं, उनको हर एक स्पीशीज़ की बहुत डिटेल में स्टडी करनी पड़ती है जो भी news में आ जाती है। बाकी सारे बच्चे मोटी मोटी बातें पकड़ के रखो बस। So dusted Apollo butterfly Parnassius stenocephalus एक रेयर हाई ऑल्टीट्यूड बटरफ्लाई है। कैसी है ये? रेयर बटरफ्लाई है और हिमाचल प्रदेश में पहली बार देखी गई है। इसको 1890 में डिस्कवर किया गया था और काफ़ी सारी स्पीशीज़ हैं इसकी और अधिकतर एंडेंजर्ड है। ठीक है जी, चलिए। What is Aldabra rail recently seen in news? Aldabra rail क्या है जिसको news में देखा गया? ये एक फ्लाइटलेस बर्ड है। तो ये मैंने इसीलिए जान के क्वेश्चन डाला है ताकि आपको समझ में आ सके क्वेश्चन कैसे आ सकता है। अल्डाब्रा रेल जो कि हाल ही में news में रही वो क्या है? एक फ्लाइटलेस, बिना उड़ने वाली चिड़िया है, बर्ड है। और इसकी खास बात क्या है कि ये जो बर्ड है ये विलुप्त हो गई थी 1,30,000 ईयर्स पहले, एक्सटिंक्ट हो गई थी और वापस से रिवाइव हुई है। हाँ, और इस तरह के रिवाइवल को क्या या इवोल्यूशन को क्या कहा जाता है जब ये एक स्पीशीज एक्सटिंक्ट हो चुकी है और फिर वापस से रिवाइव हो जाए, यानी कि वापस से अपीयर हो जाए, उसको कहते हैं आइटरेटिव इवोल्यूशन। क्या कहते हैं? Iterative evolution. ये जो चिड़िया थी ओरिजिनली मेडागास्कर की थी, अफ्रीका के इधर जो साइड में मेडागास्कर है, लेट मी सी, हाँ ये रहा, ये जो मेडागास्कर रुको, <laughs> ये जो मैडागास्कर है यहाँ की ओरिजिनली थी, उड़ करके ये, ये अल्डाब्रा अटोल्स हैं यहाँ तक पहुँची। ओके, यहाँ जाने के बाद, अ, इन्होंने अडेप्टेशंस वगैरह किए, एक बार कोई एक्सटिंक्ट हो गई। एक्सटिंक्ट होने का मतलब जो ओरिजिनल स्पीशीज थी वो एक्सटिंक्ट हो गई उड़ने वाली, उससे दो नई स्पीशीज निकल के आई जो उड़ नहीं सकती थी। तो ये एक ऐसी इवोल्यूशन, अ, की कहानी है जिसमें ओरिजिनल स्पीशीज एक्सटिंक्ट हो गई है, लेकिन उसी की लीनिएज यानी उसी का जो हम कहते हैं ना पीढ़ी, उसी की पीढ़ी आगे चल के और वापस एक नई स्पीशीज की तरह एग्जिस्टेंस में आ गई। आइटरेटिव एवोल्यूशन इसको कहा जाता है। सो, इसका साइंटिफिक नेम है ड्राइलोमनास क्यूवेरी एल्डाब्रनस। ओके, सो एल्डाब्रा जगह है, अटोल है, आ, एक आइलैंड जैसा आप समझ लीजिए, और वहाँ पे ये रेल, रेल पक्षी है ये। ओके, और इंडिजिनस है मेडागास्कर की, माइग्रेट किया इसने अल्डाब्रा में और वहाँ पे इवॉल्व हुआ, अपनी एबिलिटी फ्लाई करने की इसने खो दी और वहाँ के फॉसिल्स के अंदर, अ, इसके अवशेष पाए गए हैं जो कि 1,30,000 पुराने हैं, जिनमें ये उड़ने की कैपेसिटी दिखाती थी। फिर वो स्पीशीज़ तो विलुप्त हो गई और अब जो स्पीशीज़ है वो सेम लीनिएज की है, लेकिन अब वो फ्लाइटलेस है। और अल्डाब्रा जो है कोरल, अ, अटोल है, इंडियन ओशन में सेशल्स के अंदर आता है, जो सबसे स्मॉलेस्ट कंट्री है ना, अ, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के अंदर पड़ती है सेशल्स, उन्हीं का पार्ट आता है ये। आइटरेटिव एवोल्यूशन मैंने आपको समझा दिया, जहां एक स्पीशीज एक्सटिंक्ट हो जाती है, विलुप्त हो जाती है, लेकिन दूसरी स्पीशीज इवॉल्व हो जाती है सेम ट्रेट्स के साथ, ऑलमोस्ट आइडेंटिकल। नई स्पीशीज नहीं है ये, ध्यान रखिएगा, it is not a new species. ये बर्ड की हम बात कर रहे हैं, इट इज ऑलमोस्ट आइडेंटिकल, एक दो फीचर बदल जाते हैं, बाकी स्पीशीज सेम की सेम कंटिन्यू आगे हो जाती है। चलिए, then hairy earth tongue, also known as Trichoglossum hirsutum, are a type of what? Yes, so hairy earth tongues क्या है भाई? ये hairy earth tongues, बालों वाली धरती की जीभ। <laughs> What is this hairy earth tongue? So it is a type of fungus. It is a type of fungus. Let me show you the picture first. This, this is a type of fungus और इसको डिस्कवर किया गया है केरला के अंदर। न्यू स्पीशीज ऑफ फंगस है ये। कहाँ डिस्कवर की गई है? केरला के अंदर। और इसको कॉमनली हेरी अर्थ टंग कहा जाता है। ये, अ, जो भी, अ, कंपोस्ट वगैरह होता है ना, उसको ख़त्म करने का काम करती है, डिकम्पोज करती है ऑर्गेनिक मैटर को, पत्तियाँ, झाड़ फूस जो भी उसको डिकम्पोज कर देगी, सॉइल की फर्टिलिटी बढ़ाती है और फॉरेस्ट को सर्वाइव करने में हेल्प करती है ये fungus. So hairy earth tongue is a type of fungus जिसको केरला के अंदर डिस्कवर किया है। ब्लैक डार्क ब्राउन कलर की ये होती है। ठीक है जी। और आई थिंक ये लास्ट खबर होगी, hidden hydrothermal system beneath lake Rotorua. ये news मैंने सिर्फ और सिर्फ इसलिए ली है कि कभी आपसे पूछ लिया जाए लेक रोटोरुआ कहाँ है, तो वो न्यूजीलैंड में आती है। कहाँ है lake Rotorua? It is in New Zealand. और इस लेक के नीचे एक हिडन हाइड्रोथर्मल सिस्टम खोजा गया है। ये जो लेक है ये जानी जाती है अपने गीजर्स, हॉट वाटर स्प्रिंग्स के लिए। यहाँ से बुलबुलाती हुई रेत यानी बहुत गर्म चीज़ें निकलती रहती हैं, लेकिन इस लेक के नीचे अगर आप देखोगे तो टेम्परेचर इतना ज़्यादा नहीं है। तो ये कैसे होता है? ये पूरा एक हाइड्रोथर्मल सिस्टम होता है जिसको आपको बहुत ज़्यादा डिटेल में जाके पढ़ने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अगेन यूपीएससी, आईएएस वाले, आईपीएस वाले बच्चे मेहनत करेंगे, आईएफएस वाले करेंगे, आपको नहीं करनी है। तो जो भी यूपीएससी वाले बच्चे देख रहे हैं, yes because even you are on platform, इस news को और डेप्थ में आप पढ़ोगे। जो भी मैंने नई स्पीशीज बताई हैं उनको आप प्रॉपरली पढ़ोगे, ठीक है। चलिए, सो लेक रोटोरुआ जियोथर्मल मार्वल्स के लिए जानी जाती है। बबलिंग मड पूल्स हैं, शूटिंग गीजर्स हैं, हॉट वाटर स्प्रिंग्स यानी गर्म पानी के चश्मे जिनको हम बोलते हैं, नीचे से गर्म पानी निकलता है। इतनी जियोथर्मल एक्टिविटी होने के बावजूद इस लेक के नीचे जो टेम्परेचर है वो कूलर है, 14 डिग्री सेल्सियस तक का ही है, राइट। सो ये आ, कहाँ पर है लेक रोटोरुआ? कहाँ है? New Zealand. You have to remember this, New Zealand के अंदर है। चलिए, सो आज की news हो गई। और आज पॉइंटर्स थोड़े कम थे, डिस्क्रिप्टिव news ज़्यादा थी, तो मुझे नहीं पता आपने कितने फैक्ट्स पिक किए होंगे, कितने याद कर पा रहे होंगे। चेक करते हैं, आपका रिकॉल टेस्ट लेते हैं उसके साथ। चलिए, पहला क्वेश्चन आ रहा है, Who won the best global music album award? Best global music album award at 66th annual Grammy 2024। ठीक है, कौन सी कैटेगरी पूछ रही हूं मैं? बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम का अवार्ड किसको मिला है? आंसर क्या होगा? शंकर महादेवन, हाँ जी, जाकिर हुसैन जी वाला कौन सा बैंड था? शक्ति फ्यूजन बैंड को मिला है, बिल्कुल राइट आंसर है। अगला चलते हैं, Banwari Lal Purohit has served as the governor of which of the following state of states in his career. अपने करियर के अंदर कौन से राज्य या राज्यों के गवर्नर के तौर पे, राज्यपाल के तौर पे बनवारी लाल पुरोहित जी ने अपनी सेवाएं दी हैं? ठीक है, पंजाब, हरियाणा, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, इनमें से बिल्कुल पंजाब से तो हाल ही में उन्होंने रेजिग्नेशन दिया है और तमिलनाडु के वो पहले रह चुके हैं चार साल, तो ए यानी one and three, so B will be the right answer. Who topped brand guardianship index 2024 among Indians? Indians में से ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स 2024 किसने टॉप किया? मुकेश अंबानी जी ने किया। ठीक है, अगली news, which countries will be co-hosting FIFA World Cup 2026? FIFA World Cup 2026 जो होगा, कौन से देश हैं जो मिलकर के उसको होस्ट करेंगे? पास पास हैं सारे, यूएसए, कनाडा, मैक्सिको, बिल्कुल। So A will be the right answer. फिर हम कुछ प्रीवियस डेज की प्रैक्टिसेस कर लेते हैं। Who recently became Indian Army's first female Subedar? Indian Army में पहली महिला सूबेदार कौन बनी? आंसर क्या होगा? आंसर होगा प्रीति रजक। ओके, शूटिंग की फील्ड से जुड़ी हुई हैं।
Where is the mega exercise Yuva Shakti 2024 scheduled to take place? Yuva Shakti 2024 जो एक्सरसाइज होगी वो कहाँ होगी आपसे पूछा जा रहा है। युवा शक्ति 2024 जैसलमेर राजस्थान के अंदर ये कंडक्ट होगी। Which Indian Navy submarine participated in Sri Lanka 76 Independence Day celebration? Sri Lanka ने हाल ही में 76 इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेशन किए। 1948 में ये, अ, इंडिपेंडेंट हुआ था ब्रिटिश रूल से और फोर्थ ऑफ फेब को। तो इंडियन नेवी की कौन सी सबमरीन है जो इन सेलिब्रेशन में पार्टिसिपेट करने गई थी? आईएनएस करंज गई थी। In which year did Sri Lanka achieve political independence? ये तो मैंने ही बता दिया। In which year did Sri Lanka achieve political independence from British rule? अभी अभी बता दिया मैंने, 1948। Okay, who recently assumed charge as chief hydrographer to Government of India? Government of India के चीफ हाइड्रोग्राफर के तौर पे किसने कमान संभाली, पोजीशन पकड़ी है? कौन है? लो चली मैं, हाँ जी बिल्कुल। या फिर क्या लोचा है पानी के नीचे, जरा देखें शिप विप को कोई खतरा तो नहीं है, तो लोचा या लो चली से Lochan Singh Pathania ji. And this is your question of the day. According to Wildlife Protection Act 1972, in which schedule is black necked crane Grus nigricollis listed? कौन से शेड्यूल के अंदर वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के जो black necked black necked cranes हैं लद्दाख के अंदर पर्टिकुलरली हमने इनकी हैबिटेट देखी है, वो लिस्टेड हैं। Write down your answer and I will be meeting you tomorrow at 12 noon. मैंने आपको सारी जानकारी दे दी है, पीडीएफ कहाँ मिलेगा। जिन बच्चों को जीए की तैयारी करनी है, जो पूछते रहते हैं मैम कोर्सेज वगैरह कहाँ मिलेंगे, parcham ऐप पे जाइए, SSC general awareness courses available there, और वहाँ आप चेकआउट कर सकते हैं। टीम से हेल्प ले लीजिएगा कहीं भी कोई कंफ्यूजन प्रॉब्लम हो रही है तो। और हाँ, एक और चीज़ बच्चे पूछ रहे हैं मैम सवाल कब लॉन्च होगा? सवाल जिसमें हमने कहा था हर वीक, अ, सॉरी हर मंथ आपको 150 से ज़्यादा एमसीक्यू विथ एक्सप्लेनेशन मिलेंगे, ऐसा एक सब्सक्रिप्शन और इंडिविजुअल पीडीएफ हम लॉन्च करेंगे। ये आपको टेंथ ऑफ फेब को मिल जाएगा जी, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही, ऑलरेडी बहुत लंबा सेशन हो गया होगा, आई एम श्योर बहुत सारा डिस्कशन था। Take care, have a nice day, bye bye.